Hello so S K electronics shop में आपका स्वागत है। सो कैसे हो आप? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों एल जी का मेरे पास टीवी आया रिपेयर होने के लिए, सी आर टी टी वी। इसका मॉडल नंबर है देख लीजिए सी ए बीस एफ तीस। तो दोस्तों ये कंपनी का है, ओरिजिनल एल जी का है। तो इसमें कंडीशन क्या फंस रही है, प्रॉब्लम ये है कि जैसे इसे ऑन कर रहे हैं सिर्फ टिक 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 इस तरह से कर रहा है। मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों इसका रीज़न क्या होता है और ये प्रॉब्लम फिर से ना आए किस वजह से आती है वो भी बताएंगे, क्यों परमानेंट के लिए इसका क्या Solution है या फिर इसका एक ऐसा Solution है कि जो फिर दिक्कत जल्दी से ना आए। तो देखिए यहाँ उनके आप थोड़ा गौर से सुनना साउंड को, इसको देखिए ये साउंड है, ठीक है, ये टिक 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 जो हो रही है, ये देखिए। ठीक है। तो दोस्तों ये जो इसमें आपने साउंड सुना टिक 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 वाला, ये दोस्तों हमारा सप्लाई सेक्शन का भी हो सकता है, आउटपुट वाले हॉरिजॉन्टल transistor का भी हो सकता है, या ई एस टी शॉर्ट हो उसकी वजह से भी हो सकता है। तो दोस्तों टीवी को खोलेंगे, उसके बाद देखेंगे किस वजह से ऐसी समस्या आई है, क्यों आई है और इसे कैसे ठीक करना है। तो दोस्तों बने रहना वीडियो को लास्ट तक, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है जो सी आर टी टी वी का हम सीख रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अभी भी सी आर टी टी वी हमारे इंडिया में अवेलेबल है और काफ़ी अच्छे से अभी हैं हमारे, जितनी एल सी डी हैं उतनी ही दोस्तों हमारी अभी सी आर टी टी वी बचे हुए हैं। और दोस्तों रिपेयरिंग भी होने आते हैं, ऐसी बात नहीं है कितने पुराने हो जाए, रिपेयरिंग होना आपके पास फिर भी आएंगे, से काम आ ही जाता है, इसलिए बता रहा हूँ आपको, मैं वीडियो को शूट करता हूँ। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे बोर्ड निकाल दिया बाहर और हम अभी आपको दिखाएंगे। दोस्तों ये जो इस कंडीशन में हमें सबसे पहले जो चेक करना होता है, क्या चीज़ चेक करनी होती है, हमें ये देखना होता है कि हमारा हॉरिजॉन्टल का जो transistor है यानी कि ई एस टी को जो सप्लाई देता है वो, और हमारा सप्लाई सेक्शन जो है वो, उसमें क्या शॉर्ट है। तो यहाँ पे हमने सेट को ऑन किया, ऑन करने के बाद हमने देखा कि साउंड यहीं से आ रहा है, मतलब बोर्ड के अंदर से आ रहा है। अब बोर्ड के अंदर से ऐसा किस वजह से आता है, या तो जब सप्लाई की स्विचिंग के अंदर शॉर्टिंग हो गई, ठीक है, या आउटपुट सेक्शन में कोई डायोड शॉर्ट हो या हॉरिजॉन्टल का transistor शॉर्ट हो। तो उसके लिए कैसे फाइंड करेंगे वो चीज़ अभी बताते हैं आपको। कैमरा सेट करते हैं, अभी हम दिखाते हैं आपको, चेक करेंगे। मैं सेट को ऑफ करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, बोर्ड को उल्टा करना है। मैं आपको बताना चाहता हूँ हॉरिजॉन्टल का transistor कौन सा होता है। वैसे तो जो मैकेनिक है वे भी जानते ही होंगे, जो पुराने वे भी जानते होंगे, पर फिर भी मैं आपको बताने का मेरा हक बनता है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए कौन सा है हॉरिजॉन्टल का transistor. वो होता है जो दोस्तों अपनी सप्लाई, जो अपनी एस टी होती है उस पर सप्लाई बनाने के लिए लगा होता है। मैं अभी आपको पूरा क्लियर दिखा दूंगा। अगर वो शॉर्ट हो जाता है तो दोस्तों वन टेन सप्लाई यानी कि एक सौ दस वोल्ट, अपनी ये जितनी वोल्टेज बनती है सब अपनी अपने आपस में मतलब एक तरह से शॉर्टिंग बंद कर देती है सेकेंडरी सेक्शन को। तो प्राइमरी सेक्शन का इस इसे दिक्कत नहीं आती है। तो दोस्तों उसकी वजह से शॉर्ट हो जाने की वजह से ऐसी समस्या बनती है। सबसे पहले हमें वही चेक करना होता है। और इसका भी शॉर्ट होने का दोस्तों रीज़न होता है, या तो हमारी एच में शॉर्टिंग हो या हमारी दोस्तों ई एच टी कैप हो, वो हमारी ज़्यादा स्पार्किंग कर गई हो वो, या हमारी दोस्तों योक कॉइल में समस्या हो उस वजह से। तो दोस्तों ये जो ये कोने पे लग रहा है यहाँ पे देख सकते हो, ये जो हॉरिजॉन्टल transistor है, ठीक है, ये हमारे डी होते हैं। मतलब इसको मैं आपको दोस्तों पूरी फुल डिटेल वीडियो बना रखी है, मतलब इसकी जगह कौन कौन से नंबर लगा सकते हो, कितने कितने वाटेज में, पूरी जाके वीडियो देख सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, इसकी जगह कौन कौन से लगा सकते हो अल्टरनेट नंबर और क्या क्या है पूरा डीपली। तो मीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगाएंगे, साइड साइड पे तो दोस्तों आपकी बीप आए गई, बीच वाली से बीप नहीं आना चाहिए। देखिए दोस्तों बीच वाली से दोस्तों बीप आ रहा है लेकिन इसमें तो दोस्तों हम इसे यहाँ से बाहर निकालेंगे और उसके बाद में इसे टेस्ट करेंगे। इस पर हमने जो डाउट लगा हमने सीधा वही चेक किया। दोस्तों हॉरिजॉन्टल transistor हमारे यहाँ शॉर्ट है तो हम इसको यहाँ पे निकाल देते हैं। अब दोस्तों जब भी हमारा शॉर्ट होता है हमारी जो सभी वोल्टेज हमारी ड्रॉप कर देता है। तो उसके बाद में यहाँ पे जो अपने ई एच टी सेक्शन और यहाँ पे देखिए ये जो है ना एरिया, ये तो ई एच टी का होगा, ये तो सेकेंडरी का, ठीक है। इससे पहले जो हमारा सेक्शन है ये तो हमारा ई एच टी का कंप्लीट आउट सेकेंडरी सेक्शन हो गया ऊपर की तरफ से। इससे पहले हमारे सप्लाई सेक्शन है यहाँ पे इतना, ये जो ये जो लाइन देख रहे हैं ना ये वाला, ये इतना इतना अपना ऊपर का अपना सप्लाई सेक्शन प्राइमरी का और आगे की तरफ सेकेंडरी का। तो मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ इसे ऐसे ही डेड कंडीशन में मतलब प्रॉब्लम है उस समय वोल्टेज और जिस समय ठीक होता है उस समय वोल्टेज कितनी आ रही है। तो मैं यहाँ पे मल्टीमीटर को लूँगा और उसे आपको डीसी वोल्ट पे सेट करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है, कि कितने वोल्टेज कहाँ पे मिलती हैं और ठीक करने के बाद कहाँ पे कितनी वोल्टेज आनी चाहिए। तो थोड़ा ध्यान से देखना दोस्तों। अब मैं इसको यहाँ पे जो है सेकेंडरी सेक्शन में जो वोल्टेज बनती है वो आपको चेक करा के दिखाता हूँ। तो उल्टी तरफ से देखेंगे, जैसे ही हमारा एसएम ट्रांसफार्मर जो होता है ये वाला, उसके आगे हमारे डायोड लगे होते हैं अपने 110 वोल्ट के लिए, 26 वोल्ट के लिए, 12 वोल्ट के लिए। तो उसमें हम उसे चेक करेंगे कि अब कितने वोल्टेज बनने हैं, क्योंकि वैसे तो जिस कंडीशन में शॉर्ट होता है उस कंडीशन में वोल्टेज आपके या तो हाफ बनेंगे या आपके बनेंगे नहीं, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे शॉर्टिंग देखा उस समय आपको भी पता होना चाहिए कि वोल्टेज कितने आने चाहिए, क्योंकि दोस्तों जिस कंडीशन में शॉर्ट हो जाता है उस कंडीशन में देखिए आपको दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी सारे कमेंट भी आए थे, मैं इसलिए बता रहा हूँ। वैसे आपको वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप मिलेंगे एकदम से बढ़ते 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 बढ़ते, क्योंकि जब शॉर्टिंग होती है तो सप्लाई दोस्तों स्विचिंग कराती है अपनी। तो मैं यहाँ पे सेट को ऑन किया, मल्टीमीटर के प्रोब एक ग्राउंड पे लगाई, यानी कि पिक्चर ट्यूब होने पे भी लगा सकते हो, या जो एंटीना स्विच होता है जो उसके पीछे लगा सकते हो सॉकेट वाले के। तो यहाँ पे वन टेन की जगह देखते हैं हम, जहाँ पे डायोड है, तो यहाँ पे देखिए एक दो एक दो वोल्टेज अप डाउन कर रही हैं, ठीक है। तो अब हम जो है अपनी जो बारह वोल्ट छब्बीस वोल्ट जो ये बनती हैं उनको भी देख लेते हैं, जहाँ पे डायोड लगे हैं सेकेंडरी सेक्शन में, तो उनको भी देखते हैं। देखिए देखिए अप डाउन हो रहे हैं एकदम से। जब अप डाउन होते हैं ना वोल्टेज दोस्तों एकदम से, तो ये जो मीटर होते हैं ये सही से सेंस कर नहीं पाते कितनी है, क्योंकि उसको ढाई सौ तीन सौ भी दिखाते हैं, डेढ़ सौ दो सौ भी दिखाते हैं। देखिए दोस्तों हमारी सेकेंडरी सेक्शन में कोई भी वोल्टेज नहीं बननी इसके शॉर्ट हो जाने की वजह से, ठीक है। तो अब हम दोस्तों हम इसे यहाँ पे निकाल देंगे और आप इसमें दूसरा डाल देंगे। दूसरे बहुत से इसके नंबर हैं दोस्तों, मैंने फुल पूरी डिटेल में वीडियो बना रखी है। आप इसके जगह कम से कम दस पंद्रह मॉडल हैं, मतलब दस पंद्रह नंबर हैं इसकी जगह दोस्तों आप वे लगा सकते हो। मैंने इसलिए पूरा ट्यूटोरियल बनाया था क्योंकि ऐसा हो जाता है दोस्तों, कुछ नंबर ऐसे होते हैं नहीं मिलते हैं, लेकिन जो मैंने नंबर बताए हैं वो आप कोई सी भी कंपनी के टीवी में लगा दीजिए, हंड्रेड वन परसेंट चलेंगे। तो दोस्तों शील्ड वायर से हम इसे जल्दी से निकाल लेते हैं। बोर्ड को सही तरह से रखता हूँ मैं पहले, और मैं यहाँ पे इसका transistor को निकाल लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। इसके निकालने के बाद आपको एक चीज़ चेक करनी है, इसका रीज़न ये किस वजह से ख़राब हुआ। दोस्तों इसका ख़राब होने का रीज़न है, या तो मैंने बताया था कि आपको एस टी शॉर्ट हो सकती है उसकी वजह से भी हो सकता है, या हमारी एस टी की कैप हमारी फट चुकी है उसके वजह से भी हो सकता है स्पार्किंग की। अब यहाँ पे इसका नंबर देख लीजिए दोस्तों, ये अट्ठारह सौ तीन, ठीक है। ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है दोस्तों। देखिए अब आपको चेक कराता हूँ, कंटिन्यूटी मोड पे ले गया मैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, देखिए बीप साउंड, बीच वाले पे देख लेते हैं बीप साउंड, ठीक है। ये हमारा फुल शॉर्ट है। तो इसकी जगह हम सेम नंबर भी लगा सकते हैं, या काफ़ी सारे नंबर हैं, जाके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वीडियो जाके देख सकते हो। पूरी ट्यूटोरियल है, कितने कितने कौन कौन से नंबर। अब दोस्तों सेट ऑन करके अब मैं आपको वोल्टेज चेक करता हूँ। मैंने transistor को निकाल दिया यहाँ पे बाहर। अब देखिए मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी पे लगाया मैंने, ठीक है। एक प्रोब ग्राउंड पे लगा दी मैंने इसकी। और अब आपको दोस्तों हॉरिजॉन्टल transistor के बीच वाली पिन पे वोल्टेज चेक कराते हैं, जहाँ पे हमारी एस के लिए वोल्टेज देखिए 130 के आसपास वोल्टेज बनने हैं। जब इसमें लोड जाता है वही दोस्तों अपने 112 110 के आसपास आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि LG का कंपनी का थोड़ी सी वोल्टेज आपका एक्स्ट्रा मिलेगी, उसमें कोई प्रीसेट नहीं मिलेगा कि आप कम कर लो, ऐसा कोई नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों वोल्टेज ठीक है, इसमें इतनी ही मिलेंगी, चाहे आप देख लेना LG के इस वाले मॉडल में आपको इतनी मिलेंगी। तो ये transistor शॉर्ट हो जाने की वजह से हमारी वोल्टेज ड्रॉप हो रही थी, अब हमारी वोल्टेज आ चुकी है। तो दोस्तों इस transistor को हम चेंज करेंगे, लेकिन दोस्तों एक चीज़ याद रखनी है, इस transistor को चेंज करने के बाद हमारे इस transistor को ख़राब होने का एक रीज़न होगा, वो हमें रीज़न ढूंढना होगा। और वो कैसे ढूंढेंगे मैं आपको दिखाऊंगा इसको पूरा ट्यूटोरियल। देखिए चला वाला के देखिए, अब मेरे पास देखिए यहाँ पे एक और transistor है, पुराना रखा हुआ था, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसको चेक करता हूँ।
देखिए साइड साइड पे कम ओम्स आएंगे, बीच वाली पे अपना पाँच सौ छः सौ के आसपास आएगी, ठीक है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए ये हमारा बिल्कुल ओके है। इसका नंबर देख लीजिए डी सोलह इक्यावन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको लगा देंगे, तो हम इसे यहाँ पे लगा लेते हैं। लगाने का तरीका इसका उल्टा सीधा नहीं है, ऐसा कुछ भी, जैसा निकले आपका ऐसे ही लगाना है, क्योंकि जो इसकी बैक साइड है वो हीट सिंक पे अच्छे से चिपकी होनी चाहिए। और इसके साथ में आप हीट कंपाउंडर भी लगा सकते हो। और हीट सिंक पे एक चीज़ याद रहे, अच्छे से कसा होना चाहिए, अगर आपका लूज रहता है तो दिक्कत बन जाएगी। तो दोस्तों या तो हीट कंपाउंडर लगा लेना है हीट सिंक पे, अगर आपका नहीं है। अगर आपको ऑलरेडी पहले से ही लगा हुआ है तो बात ठीक है, लेकिन नहीं है तो दोस्तों लगा लेना है। और जब एक चीज़ याद रखना, जब इसे आप कसो इसके ऊपर या तो है कोई हल्का सा वार्सल लगा लीजिए, या आप कोई पेच इस तरह से लगाइए जो उसका ऊपर का हेड जो है वो चौड़ा हो। अब मेरे कहने का मतलब समझिए, जैसे कोई भी transistor या मॉसफेट होता है, जब तक वो हीट सिंक से अच्छे से नहीं चिपका होगा जब तक वो बेकार है। क्योंकि दोस्तों जब आपका हीट सिंक से वो अच्छे से चिपका रहेगा ना, उसकी हीटिंग जो है जब भी अब्जॉर्ब करेगा, जो जब उसकी हीटिंग अब्जॉर्ब नहीं होगी ना दोस्तों, तो सीधी सी बात है जल्दी दोस्तों ख़राब तो होना ही होना है, ये गारंटी है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये चीज़ दोस्तों खा, खास ध्यान रखनी है आपको। और एक चीज़ याद रखनी है, जब भी transistor मॉसफेट या आईसी कुछ भी चीज़ लगा रहे हो तो दोस्तों एक चीज़ याद रखें, हीट सिंक पे पहले कस लें उसको, तब सोल्डिंग करनी है। ये टिप्स याद रखनी है, हीट सिंक पे के पहले कसनी है तब सोल्डिंग करनी है। कभी आप सोल्डिंग पहले कर लो, हीट सिंक बाद में कसो, तो जैसे ही आप पेच वेच कसोगे तो प्रिंट फट जाएगा, वो गलत है। पहले आपको कंपोनेंट को कसना है पूरा जहाँ पे उसकी फिटिंग है, उसके बाद में सोल्डिंग करनी है, जिससे कि आपकी प्रॉपर सोल्डिंग आए। एक उसकी शेप जो है जहाँ उसकी बैठना है वो इस तरह से बैठ जाए। और उसके जो एक्स्ट्रा वायर है यहाँ पे देखिए, मतलब जो एक्स्ट्रा पिन है खाली, उसे काट देनी है, तब आपको सोल्डिंग कर लेना है। तो सोल्डिंग जब करनी है आपको बहुत सफाई के साथ करनी है, ठीक है। हमने यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है। अब मैं इसको एक बार ऑन करके देख लेता हूँ, वो आपको बताऊँगा किस वजह से फूकाता है। तो दोस्तों ऐसे मैंने यहाँ पे सेट को ऑन कर दिया है। अब इसमें स्टैंड बाई की लाइट जल चुकी है। पहले स्टैंड बाई की लाइट भी नहीं जल रही थी दोस्तों, ये सेट बिल्कुल डेड था, रेड लाइट भी नहीं जली। देखिए दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे रेड लाइट भी जल चुकी है बोर्ड में, देख लीजिए कोने पे, ये देख लीजिए, ठीक है। पहले यहाँ पे ये रेड लाइट भी नहीं थी क्योंकि दोस्तों वोल्टेज ड्रॉप हो रही थी, सीधी सी बात है। तो रिमोट से मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए जैसे ही मैंने रिमोट से ऑन किया, यहाँ पे स्पार्किंग होने लगी है ई एस टी कैप के पास। देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग होने लगी। अब दोस्तों समझ चुके हैं आप किस वजह से आपका ये transistor ख़राब हुआ है। ये दोस्तों हमारा ई एस टी की स्पार्किंग की वजह से transistor ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों ये जो ई एस टी कैप हमारी ख़राब हो जाने की वजह से इतना बड़ा इसमें फॉल्ट आया था, इस वजह से समस्या बनी। तो अब हमें क्या करना है, जो ये transistor है ये इसी वजह से फूका है, इस ये तो गारंटी है कि इसकी ई एस टी कैप की स्पार्किंग हुई। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इस ई एस टी कैप को बाहर निकालना है। अब सेट को ऑफ करना है, एक चीज़ याद रखना है, बहुत सावधानी से करना है इसे। या तो यहाँ से देखिए कोई ग्राउंड की अगर आपकी पिन हटती है तो उसे हटा लीजिए, नहीं हटती है तो आप एक वायर लीजिए। आपको ध्यान देना है, एक वायर लेना है पिक्चर ट्यूब के कोने पे उसे लगा के टाइट कस के ध्यान रखना। ऐसे मैं यहाँ पे ये दो पिन ले लेता हूँ, ठीक है। इसकी एक पिन को मैं हीट सिंक, ये जो हमारी पिक्चर ट्यूब है, सॉरी, इसके एक कोने पे लगा लेता हूँ, यानी अर्थिंग पे लगा लेता हूँ। ध्यान रखना ये टाइट लगी होनी चाहिए, हटनी नहीं चाहिए। तो ये आपको कोने पे लगा लेनी है। इसकी कैप निकालने का मैं तरीका बता रहा हूँ, जो करंट ना लगे आपको, बिल्कुल भी झटका ना लगे। तो ये हमने रेड वाला लगाया। अब इसकी रेड वाले की जो यहाँ प्रोब है, इसको हमें अपने हाथ से आगे रखना है, अपने हाथ से इसे आगे रखना है, जिससे कि ये इसके न्यूट्रल के सापेक्ष में आए और ये करंट बिल्कुल न्यूट्रल हो जाए, बिल्कुल जीरो हो जाए। तो जैसे भी करना है, मतलब ई एस टी कैप को इससे ही उखाड़ना है, वरना हाथ से भी उखाड़ सकते हैं हम, को ना कोई आपको औजार लेना है, वरना औजार में दोस्तों आपका करंट आ जाएगा, इतना हैवी करंट होता है, मतलब वोल्टेज होती है इसके अंदर। तो दोस्तों देखिए इसमें हाई फ्रिक्वेंसी होती है दोस्तों, वोल्टेज तो हमें नॉर्मली होती है, इसमें फ्रिक्वेंसी हाई होती है। तो दोस्तों देखिए हमने न्यूट्रल को उसके अंदर बांट दिया और कैप को ऊपर का आसानी से उठा लेना। अब इसमें कोई करंट नहीं है क्योंकि करंट आपका न्यूट्रल हो चुका है। देखिए दोस्तों यहाँ पे कैप की हालत देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग हुई हुई है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे गल चुकी है पूर्ण रूप से। तो अब हमें दोस्तों करना क्या है, कैप जहाँ पे लगी है इतने एरिया को पूरे से अच्छे से पहले तो क्लीन करना है। चाहे आप थिनर से ले लीजिए, पेट्रोल से ले लीजिए, मतलब जिससे आपको नो लगे ना कि यहाँ पे क्लीन हो जाएगा, वो चीज़ लेकर आप अच्छे से पूरे से अच्छे से क्लीन कर लेना है। कोई कपड़े से देखिए, जैसे ही मतलब आपको सही लगे उस हिसाब से यहाँ पे आपको पूरा एरिया साफ़ कर लेना जितना हो सके। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पूरा एरिया साफ़ कर लिया है जहाँ पे एस टी कैप लगती है, ठीक है जी। अब दोस्तों क्या करना है, आपको कैप की हालत देखनी है। कैप अगर ठीक है तो लगा सकते हो, वरना दोस्तों कैप चेंज कर लीजिए। दोस्तों तो कैप की हालत देखने पे लग रहा है कि कैप पूरी तरह से गल चुकी है, बेकार है, और इसके अंदर की जो पिन है दोस्तों ये भी गल चुकी है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, और देखिए जड़ से ही दोस्तों ये हमारी ये स्पार्किंग हो के वायर भी गल चुका, मतलब ख़राब हो चुका। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वायर को काट लेंगे। अगर दोस्तों वायर ख़राब नहीं होता तो अंदर से हमें निकालते सोल्डिंग हटा, पर लेकिन दोस्तों वायर ही ख़राब हो चुका है तो इस कैप को अलग कर लेंगे। तो हल्का सा वायर को छील लेंगे। छीलने के बाद आपको क्या करना है, एक ई एस टी कैप लेनी है, या तो कोई भी पुरानी ले लीजिए अगर आपके पास पड़ी हो, पर लेकिन ठीक होनी चाहिए, मतलब फटना रही हो रबड़, बस इतना ध्यान देना है। बीच वाला एरिया चाहे जंग बंग कुछ भी लग रहा हो उससे कोई मतलब नहीं है, पर लेकिन दोस्तों याद रखना है ये चीज़, कैप मतलब लीक फटना रही हो कहीं से। तो मेरे पास काफ़ी सारी कैप पड़ी हैं, काफ़ी दिन हो गए कैप अब डलती नहीं है इतनी ज़्यादा, तो मेरे पास मैं रखी हुई है, मैं उसको ले लेता हूँ। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पे कैप रखी थी, तो मैं इसे लगा लेता हूँ। ये एस टी कैप का प्राइस ज़्यादा नहीं होता है दोस्तों, आप इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे जब जाओगे आपको आसानी से पता लग जाएगा, काफ़ी सस्ती होती है। तो इसे कैसे बोलना, आपको बोलना है एस टी कैप दे दो भैया, तो वो अपने आप ही दे देगा आपको निकाल के, आपको इतनी सस्ती मिल जाएगी, बताएँ जितनी है दोस्तों। मैं इसीलिए नहीं बता रहा क्योंकि हमारी जो वीडियो है दोस्तों मैकेनिक भी देखते हैं और हमारे जो कस्टमर भाई है वे भी देखते हैं, तो इसलिए अच्छा नहीं लगता दोस्तों। हम किसी चीज़ के दो सौ ढाई सौ रुपये ले रहे हैं और उसे पता लगे ये चीज़ इतनी की नहीं है, तो दोस्तों ऐसा अच्छा नहीं लगता है।
तो हमने ई एच टी कैप के अंदर को वो अपनी वायर निकाल के यहाँ पे इसकी पिन जो आती है इसके साथ उसकी सोल्डिंग कर देनी है और उसे लगा देना है। अब दोस्तों एक चीज़ बताइए, आप इतने घंटों लो मेहनत कर रहे हो, पूरी मेहनत कर रहे हैं, आपको दो सौ ढाई सौ रुपये में ना मिले तो दोस्तों अच्छा नहीं लगता। कि ये तो कह देंगे बहुत से कि अपने दो सौ ढाई सौ रुपये किस चीज़ के लिए लिए, भैया मेहनत भी तो कर रहे हैं, उसमें काम भी तो कर रहे हैं। आप ही बताओ, तो आप कम से कम एक दो घंटे लग गए किसी टीवी में या कुछ काम करने में, पर लेकिन डला एक कंपोनेंट, तो दोस्तों आपका समय भी तो बर्बाद हो, आपने काम सीखा उसका भी तो कुछ है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे साइड पे अपनी हीट कंपाउंडर लगा दो या अपना दोस्तों जो गैस किट बॉन्ड आती है उसे लगा के कैप का यहाँ पे अपना पूरा लगा सकते हो। पहले आपको लॉक लगाना है पिन का, फिर उसके बाद कैप को ढक देना है। कैप को ढकने के बाद उंगली से इस तरह से आपको कर देना है, आपकी कैप बिल्कुल सेफ अच्छी तरह के लग जाएगी। ठीक है भाई। अब देखिए दोस्तों हमारी यहाँ पे कैप लग चुकी है। इसकी वजह से हमारा डी जो है ये दोस्तों हॉरिजॉन्टल transistor ख़राब हुआ था, उसकी वजह से ऐसी समस्या आई थी। तो दोस्तों हमने कैप को अच्छे से लगा दिया है। काफ़ी गंदा हो रहा था टीवी, उसको भी यहाँ से पीछे ट्यूब ऊपर से साफ़ कर दिया है और कैप हम लग के हमारी बिल्कुल यहाँ पे रेडी है। क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर हॉरिजॉन्टल transistor इसकी वजह से ख़राब हो जाते हैं और बार बार दिक्कत आती है। दोस्तों अब जल्दी से दिक्कत नहीं आएगी, कम से कम एक डेढ़ दो साल आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में कोई दिक्कत होगी तो देखेंगे, एक डेढ़ दो साल अपना दोस्तों दो सौ ढाई सौ में चलता है तो कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो दोस्तों देखिए C R T T V यहाँ पे ऑन कर दिया है हमने। इसे पिलक को सही से लगाता हूँ, ख़राब हो रहा है। हमने यहाँ पे सेट को ऑन कर दिया है और अब स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं। वो सेंसर उधर की तरफ है, मुझे उधर जाना होगा। तो देखिए दोस्तों स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और टीवी दोस्तों देखिए अब ऑन हो चुका है, कोई भी यहाँ पे स्पार्किंग नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी यहाँ पे जल्दी से स्क्रीन आ जाएगी। दोस्तों देखिए स्क्रीन भी आ चुकी है, वहाँ पे पाँच भी लिखा हुआ आ चुका है। कैमरे में सही से दोस्तों स्क्रीन नहीं दिखती, लिप जिप सी दिखती है, चाहे आप कभी भी देख लेना। हमारा C R T T V अभी बिल्कुल ओके है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। कलर पलर की सेटिंग आप दोस्तों प्रीसेट से कर सकते हो या कोई प्रीसेट गल रहा हो उसको चेक चेंज कर सकते हो, बेस पे लगे हुए होते हैं इसके, और अपना प्रॉब्लम का Solution हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हमारा सी आर टी टी बढ़िया चल चुका है, देख लीजिए। अभी मैं इसको ए वी मोड पे लगाता हूँ, सिर्फ इसमें ए वी दिखता है, अपनी बैकग्राउंड नहीं दिखता है। तो दोस्तों देखिए कोने पे ए वी दिख रहा है ग्रीन कलर का। तो दोस्तों हमारा C R T T V okay है, हमने पूर्ण रूप से टीवी को ठीक कर दिया है, पैक करके कस्टमर को दे देंगे, अपना दो सौ ढाई सौ रुपये जो भी अपना चार्ज वो ले लेंगे। तो I hope मेरे भाई आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों शेयर करना। जो चैनल पर नए तो प्लीज़ दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें।